Hello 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 everyone, welcome back to the channel बच्चों। तो क्या हाल है? तो पढ़ाई की याद आ ही गई, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक ब्यूटीफुल Poem Class 6th honeysuckle की फर्स्ट पोएम है ये आपकी, जिसका नाम है A House A Home. बहुत ब्यूटीफुल पोएम है जिसमें आपको A House और एक होम के बीच में जो डिफरेंस है वो एक बड़ी ब्यूटीफुल पोएम के थ्रू बताया गया है। इस पोएम में बड़ी अच्छी राइमिंग भी है। तो पहले ना एक बार पूरी पोएम पढ़ते हैं, पोएम पढ़ने में बड़ा मजा आता है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको इसका मीनिंग समझाऊंगा बड़े अच्छे से और प्लस आपके Question Answers भी बताऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। What is a house? It's bricks and stone and wood that's hard, some windows, glass and perhaps a yard. It's eaves and chimneys and tiles floors and stucco and roof and lots of doors. तो बड़ा अच्छा सा पैराग्राफ था ना, इसमें राइमिंग देखो, पहले तो राइमिंग समझना बहुत जरूरी थी, तभी तो वो पोएम होती है। अब राइमिंग क्या है? हार्ड, यार्ड है राइमिंग। अब आपकी नेक्स्ट राइमिंग क्या है? फ्लोर्स, डोर्स, ये दो राइमिंग है। तो अब हम देखते हैं मीनिंग। तो बात करी जा रही है what is A House, कि एक हाउस क्या होता है। हाउस होता है एक मकान, जिसे हिंदी में कहें तो मकान, बट आप पोएम में क्या है, इट्स ब्रिक एंड स्टोन यानी कि ईंट और पत्थर, वुड that's hard यानी कि लकड़ी जो कि बहुत सख्त है, सम विंडो ग्लास यानी कि शीशे आपके कांच लगा होता है ना आपके घर पे, खिड़की, वो उसकी बात करी जा रही है, एंड परहैप्स यार्ड, और शायद कुछ लोगों के घर में एक आंगन भी होता है। It's eaves and chimneys, eaves बताता हूँ, जैसे कोई बिल्डिंग आपने ऐसी देखी है जिसमें यहाँ पे थोड़ा सा आगे को निकला होता है, नीचे यहाँ पे आपकी विंडो होती है, तो ये जो निकल रहा है इसे कहते हैं आपका ईव्स। ईव्स यानी कि थोड़ा सा मुंडेर। ईव्स एंड चिमनी, चिमनी तो होती है ऊपर। Chimneys and tile floors, tile यानी कि आपका फ्लोर, जमीन, and stucco and roof and lots of doors. Stucco यानी कि चूना, रूफ यानी कि छत, लॉट्स ऑफ डोर्स यानी कि बहुत सारे दरवाजे। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जो आपके एक हाउस होता है ना, हाउस क्या होता है? हाउस यानी कि सिर्फ एक मकान जो लकड़ी से, पत्थर से, ईंटों से, इन सब से बना हुआ एक मकान है। इससे फर्क नहीं पड़ता उसके अंदर कोई है या नहीं, बट उसे कहा जाता है हाउस। नेक्स्ट है होम। पहले तो पोएम पढ़ते हैं ना। It's loving and family and doing for others, it's brothers and sisters and fathers and mothers. Mother और अदर आपकी यहाँ पे राइमिंग है। It's unselfish acts and kindly sharing and showing your loved ones always caring. You are always caring, sorry. और शेयरिंग और केयरिंग आपकी अनदर यहाँ पे क्या है, आपकी एक और सेम सेम राइमिंग वर्ड्स हैं। ओके, तो होम क्या होता है? होम यानी कि जिसे हिंदी में कहते हैं परिवार। इट्स लविंग एंड फैमिली यानी कि प्यार और परिवार और एक दूसरे के लिए करना, doing for others, it's brothers and sisters. यहाँ पे भाई बहनें मम्मी पापा सब होते हैं, तब कहलाता है एक होम। इट्स अनसेल्फिश एक्ट्स यानी कि यहाँ पे अपने बारे में ना सोचकर दूसरों के लिए सोचना और मिल बांट कर रहना और दूसरों को दिखाना कि आप उनसे कितना ज़्यादा प्यार करते हो और हमेशा उनकी केयर करते हो। तो आपको डिफरेंस अच्छे से समझ में आ गया होगा ना कि हाउस क्या होता है और होम क्या होता है। आप जिसमें रहते हो वो एक हाउस है, जिस और आप जिनके बीच में रहते हो वो होम है। आपकी फैमिली बनाती है एक होम और आपका जो घर है वो बनाता है हाउस। हाउस और होम का डिफरेंस समझ में आया? ये आपको समझाया लॉरेन एम हॉली ने। आपको बता दूं, आपके जो क्वेश्चन पेपर होता है ना, पेपर जो अब आएगा उसमें आपके ये भी पूछा जाता है, ठीक है, जिसमें आपका क्या पूछा जाता है कि इसकी राइटर कौन है पोएम की। चलिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन है, do you agree with that the poet says, talk to your partner and complete. ठीक है, कंप्लीट करते हैं। A house is made of dash. एक हाउस किसका बना होता है? तो हाउस किसका बना होता है? यहाँ से मैं तुम्हें ना हाईलाइट करा देता हूँ ताकि तुम अपनी बुक में हाईलाइट कर लो और फटाफट आंसर लिख के आ जाओ। सब पहले तो मिटाओ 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 मिटाओ, ओके ठीक है। अब देखो हाउ, ये कह रहे हैं कि हाउस किसका बना होता है। क्वेश्चन क्या है? A house is made of, house यानी कि मकान, तुम हिंदी में याद रखना, it's made of brick and stone and wood that's hard, some windows, glass and perhaps a yard. यहां तक ये आपका कितना आंसर हो गया? आपका फर्स्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, इट हैज डैश। अब इसके उस एक हाउस में क्या क्या होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है? ओके, दूसरा कलर ले लेते हैं ताकि अच्छे से आपको याद हो जाए। रेड, रेड तो अच्छा नहीं होता, ठीक है, पिंक ले लिया। It has eaves and chimneys, tile and floors, stucco and roof, और क्या होते हैं, लॉट्स ऑफ डोर्स, और बहुत सारे दरवाजे होते हैं। तो ये हो गया आपका सेकेंड आंसर। नेक्स्ट है a home is made by. अब एक परिवार जो आपका होम है वो किससे बनता है, तो ये भी देख लेते हैं, वापस अपना येलो कलर ले लेते हैं। तो परिवार बनता है, क्या क्वेश्चन था, अब होम इज मेड बाय, एक होम किससे बनता है? It's loving and family and doing for others, brothers and sisters and fathers and mothers. इन चार लाइनों को आप यूज करके आपका पहला आंसर बना सकते हो कि आपका परिवार बनता किससे। फिर बता देता हूँ, प्यार से, परिवार से, एक दूसरे के लिए करने से, जहां भाई बहन हो और मदर फादर से, इन सब से, तब आपका एक परिवार बनता है। और इसमें कौन कौन होते हैं, यहाँ पे आपका फिर से आंसर क्या हो जाएगा, Its brothers and sisters and fathers and mothers. ये हो जाएगा आपका अनदर आंसर, क्योंकि ये पूछा जा रहा है इसमें कौन कौन होते हैं, तो आपका मदर, फादर और आपकी ब्रदर सिस्टर सब होते हैं, ठीक है। अब मैं ये है now complete sentence about your house. इसमें आपको अपने House के बारे में लिखना है, तो आप लिख सकते हो कि आपका जो House है वो कैसा है, उसके बारे में लिखना है कि वो ईंट से बना है, उसमें इतने डोर्स हैं, आप जैसा चाहे वैसे लिखो। टेंशन मतलब क्वेश्चन पेपर में आपका ये नहीं आएगा, पेपर में आपके सिर्फ ये वाले क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट है best thing about my home is, आपके परिवार के बारे में आपका बेस्ट थिंग क्या है कि आप सब मिलके रहते हो, आप साथ में खाना खाते हो, ऐसा कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो I hope आपको ये पोएम समझ में आई हो। अगर आपको समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब तो पक्का कर देना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट पोएम में या नेक्स्ट चैप्टर में या नेक्स्ट video में। तब तक के लिए good bye and take care.